हाई दोस्तों इस व्रोडियो में हम आपको बताने वाले हैं वन प्लस फोन का कैमरा ठीक से काम नहीं कर रहा है तो कैसे सही करेंगे तो इसके लिए फोन के सेटिंग्स में जाना है अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर एप्स का आप्सन मिलेगा इस आप्सन पर किलिक करना है अब उपर एप मैनेजमेंट या एप्स का आप्सन मिलेगा इस आप्सन पर किलिक करना है अब जहाँ पर सभी एप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे इसी सेटिंग्स में आना है और अब कैमरा एप को खोजना है तो उपर ही मिल जाएगा कैमरा देखे यहाँ पर है इस पर हम क्लिक करते हैं क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर force stop का option मिलेगा इस option पर क्लिक करना है और force stop कर देना है इतना करने के बाद अब यहाँ पर permission का option है इस पर क्लिक करना है और नीचे आना है अब जो Permission Allow नहीं है उस Permission को Allow करना है तो देखे यहाँ पर Not Allow लिखा है इसके नीचे जो भी Permission Allow नहीं है तो हम इन पर क्लिक करते हैं और सबसे उपर Allow का Option है इस पर क्लिक करते हैं और बैक आते हैं तो देखे Permission Allow हो गया इस तरह चेक करके सभी पर्मिशन को allow कर देना है तो अब सभी पर्मिशन allow हो चुकी हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं तो अब हम वैक आते हैं अब यहाँ पर एक और option मिलेगा storage, usage या storage नाम से इस option पर click करना है फिर clear data का option मिलेगा इस पर click करना है और okay कर देना है ऐसा करने से कोई भी photo delete नहीं होगा तो अब भैक आना है home screen पर अब phone के camera में जो भी problem रहेगी सब सही हो जाएगी अब आप camera का इस्तमाल कर सकते हैं तो उम्मीद है video आपको फसंद आई होगी तो video को like और channel को subscribe कर लिजिए एक फ्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू